हेलो एवरीवन, <clears throat> कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं कि क्या आपको खुद से बात करनी चाहिए उनसे, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक यही रहेगा, क्योंकि नो कांटेक्ट में हो आप लोग और नो कांटेक्ट में होने की वजह से आप यही सोचते होंगे कि यार बंदा मेरा फ़ोन नहीं कर रहा है या बंदी मेरी फ़ोन नहीं कर रही है, तो क्या मुझे फ़ोन कर लेना चाहिए, मुझे उससे पूछ लेना चाहिए कि आखिर वो क्या चाहती है, क्या नहीं चाहती है, या आगे क्या करना है, कंटिन्यू करना है या यहीं पे ब्रेकअप, है ना। तो आप यही सोच रहे हो कि आप जो है ना उस पर्सन को, अपने पर्सन को कॉल करो या मैसेज करो या आप उनसे बात करो, ठीक। लेकिन वही है कि आप अभी श्योर नहीं हो पा रहे हो कि आपको आखिर करना क्या चाहिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि क्या करना चाहिए आपको। प्लीज़ मुझे गाइड करें एंजल्स। पहले मैं जो है आपके पार्टनर के बारे में बताऊंगी कि वो कैसे इंसान थे, कैसे इंसान हैं और आप जो है क्या एक्सपेक्ट करते थे उनसे, ठीक है। चलिए सारी चीज़ें मैं बताऊंगी आपको। ओके, ठीक है। Okay, bottom of the deck, ace of wands. काफ़ी ज़्यादा पैशन है, काफ़ी ज़्यादा पैशन। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आप दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा पैशन है, काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे को पाने की चाहत, एक दूसरे को जीने की चाहत काफ़ी ज़्यादा रही है। और एक जो होता है ना कि जोश है ना, जोश, ऐसा जोश जो कि कम नहीं होता है, ये बढ़ता जाता है। आप दोनों के बीच में जो जोश है वो बढ़ता जाता है, यानी कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो बातें रही या जो एनर्जी रही, जो फीलिंग्स रही है ना, वो कम नहीं हो रही है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि अंदर ही अंदर बेचैनी हो रही है, बात नहीं हो रही है ना आपकी आपके पार्टनर के साथ, तो आपको अंदर ही अंदर बेचैनी हो रही है कि यार बात क्यों नहीं हो रही है, बातें तो होनी चाहिए कम से कम, थोड़ी बहुत तो बातें होनी चाहिए ना, थोड़ी बहुत बातें तो बनती है ऐसे ही नॉर्मली करना, तो क्यों बातें क्यों नहीं हो रही हैं। ये पर्सन जो है बार बार यही सोच रहे हैं कि यार बातें हो जाती तो ज़्यादा बेहतर होता। आप आपके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा क्रेविंग हो रही है कि मतलब एक जो होता ना कि आग दोनों तरफ लगी है लेकिन दोनों आग बुझाने को तैयार बैठे हैं। यानी कि क्या है कि ना आप आप इधर से एफर्ट डाल रहे हो ना आपके पार्टनर एफर्ट डाल रहे हैं। तो यहाँ पे वही दिख रहा है कि एकदम से दोनों के दोनों एकदम तन के खड़े हो कि यार जो होगा देखा जाएगा, जो होगा सो देखा जाएगा, ठीक है। टावर का card, page of pentacles, Justice, page of swords, nine of swords, three of swords, ace of cups, ten of pentacles. Okay, तो यहाँ के जो कार्ड्स हैं क्लियर बता रहे हैं, आपके जो भी कार्ड्स आए हैं यहाँ पे क्लियर है कि आप दोनों के बीच में देख रहे हो यहाँ पे कितना ज़्यादा वो तकलीफ़ें दिख रही हैं। Tower, three of swords, nine of swords, justice, है ना। ये कार्ड मुझे क्लियर बता रहे हैं कि आप दोनों के रिलेशनशिप में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम कि आप खुद को नहीं जस्टिफाई कर पा रहे हो कि मैं क्या करूं, है ना। आप दोनों का रिलेशन थर्ड पार्टी की वजह से टूटा है और अचानक से ये सारी चीज़ें हुई हैं। अचानक से आपके और आपके पार्टनर के बीच में सब कुछ अनबैलेंस्ड हो गया, सब कुछ तहस नहस, अचानक से। कभी सपना नहीं देखा, कभी सोचा नहीं कि आप दोनों अलग हो गए और अचानक से आप दोनों अलग हो गए, अचानक से, ठीक है। और इसकी वजह से आपके और आपके पार्टनर के बीच का जो रिलेशनशिप है, यहाँ पे थम्स आ गया, यहाँ पे रुक्स आ गया। आप दोनों के बीच मुझे एक मुझे एक ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है जो कि बहुत हद तक थमती हुई सी है, बहुत हद तक चीज़ों को कंट्रोल करती हुई सी है, बहुत हद तक आप और आपके पार्टनर, देखो आप रोते हो अपने पार्टनर के लिए, आप आपके आंसू बहुत ज़्यादा निकलते हैं अपने पार्टनर के लिए। आप अपने पार्टनर को, आपको एकदम ऐसा दिख रहा है कि आप अपने पार्टनर को उस तरीके से नहीं देख पा रहे हो जिस तरीके से आप जो है एक्सपेक्ट करते थे, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे आपकी एक्सपेक्टेशंस जो है बढ़ती हुई दिखाई दे रही है और इस इस वजह से यहाँ की रिलेशनशिप में यहाँ पे प्रॉब्लम दिख रही है कि अचानक से जो आप दोनों के बीच में ये गैपिंग आया है, ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लमेटिक है, ठीक। और यहाँ पे ऐसा मुझे नज़र आ रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हैं जो कि काफ़ी डिस्टर्बेंस वाली है, काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब करने वाली है, काफ़ी ज़्यादा एक जो रिलेशनशिप जो कि बहुत अच्छा हो सकता था, अचानक से धोखा मिलने के कारण से इसमें तकलीफ़ें, दर्द, तन्हाई, अकेलापन, सूनापन सब आ गया, है ना। ये रिलेशनशिप ऐसा आपको तोड़ गया जिसकी कोई उम्मीद नहीं थी। इतना ज़्यादा आपको हर्ट हुआ है, इतनी ज़्यादा आपको प्रॉब्लम झेलनी पड़ी है, इतना ज़्यादा आपको आपने कभी सोचा नहीं कि मेरे साथ ऐसा होगा, मेरा पार्टनर मेरे साथ ऐसा करेगा, है ना। तो आपकी उम्मीद जो है ना टूट चुकी है, आपके पार्टनर ने आपका दिल तोड़ दिया है और अचानक से ही सब कुछ हुआ है, क्योंकि टावर मोमेंट अचानक ही आता है। आप दोनों के बीच में एक तो मुझे दिख रहा है कि मैच्योरिटी की कमी है। कोई एक ऐसा पर्सन है जो कि बिल्कुल भी मैच्योर नहीं है, बचकानी सी हरकतें, अचानक अनब्लॉक कर देना, अचानक से ब्लॉक कर देना, जब मन होना तब बात करना, कोई रीज़न नहीं देना, है ना। तो यहाँ पे मैच्योर नहीं है ये पर्सन जिनके साथ आप डील कर रहे हो, ठीक। और यहाँ पे यही है कि इसी वजह से कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स आती हुई दिखाई दे रही हैं। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच मुझे बहुत अच्छी सी एनर्जी दिखाई दे रही है। यहाँ ऐसा दिख रहा है कि जस्टिस है ना, आप चाहते हो कि आपको जस्टिस मिले, यानी कि आप उम्मीद में हो कि आपके ईश्वर, आपके गॉड जो भी हैं आपके साथ गलत नहीं करेंगे, आपके साथ बिल्कुल भी गलत नहीं करेंगे। और मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके और आपके ईश्वर के बीच यहाँ पे बहुत कम कम्युनिकेशन हो पाता है, बहुत ज़्यादा कम। मुझे यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपको जस्टिस मिलने वाला है, ये सब कप्स की एनर्जी। आपके पार्टनर खुद, ठीक है, खुद ही अपने तरफ से एफर्ट डालेंगे, खुद ही ये पर्सन अपने तरफ से फर्स्ट स्टेप लेंगे कि हाँ मुझे तुम्हारे साथ कंटिन्यू करना है, तुम्हारे साथ आगे बढ़ना है, तुम्हारे साथ मैं आगे का फ्यूचर देख रहा हूँ या देख रही हूँ, तुम क्या कहते हो। क्योंकि ये पर्सन आपके ऊपर लगातार नज़रें बनाए रखेंगे, ये पर्सन पूरी तरीके से फोकस रहेंगे, ये पर्सन पूरी तरीके से आपके ऊपर नज़र इसलिए भी बनाए रखेंगे क्योंकि इनको लगेगा कि आपके और आपके पार्टनर के बीच मुझे यहाँ पे एक जो तालमेल होता है वो तालमेल बैठाने में टाइम थोड़ा लगता है। तो मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं टेन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी में आना चाहते हैं, यानी कि आपके पार्टनर आपके साथ एक बहुत ही खूबसूरत सी फैमिली बनाना चाहते हैं, एक बहुत ही खूबसूरत सी जो है एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है जो कि फैमिली वाली है। फैमिली बनाना ज़रूरी है आपके पार्टनर के अनुसार से और ये फैमिली बनाएंगे भी, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है। चलिए बात करते हैं कि आपको कांटेक्ट करना चाहिए अपने पार्टनर को या नहीं, ठीक है, खुद से कांटेक्ट करना चाहिए कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन आपको ऑनलाइन सोशल मीडिया पे तो लगातार देखेंगे, लगातार, ठीक है, या किसी न किसी आ, से आपके बारे में पूछताछ कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि इनकी जो इंटेंशन है आपके साथ एक बहुत ही बेहतरीन सी, बहुत ही खूबसूरत सी फैमिली बनाने का है। तो इनकी जो इंटेंशन है वो ट्रू है, कोई फेक नहीं है। तो ये जो ट्रू लव है ये पर्सन का कभी ख़त्म नहीं होगा, ठीक है। अब अब बात करते हैं कि आपको कांटेक्ट करना चाहिए खुद से कि नहीं करना चाहिए। एक तो इस पर्सन ने आपका दिल तोड़ा है, ठीक है, आपका दिल तोड़ा है, आपको तोड़ के रख दिया है अंदर से। तो आप रात में रोते हो, रात में नींद नहीं आती है आपको, आपके आंखों से आंसू गिरने लगते हैं, आप, आप, आपके सीने की धड़कन तेज हो जाती है। तो ये प्रॉब्लमेटिक है, ठीक है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। मुझे ये दिख रहा है कि प्रॉब्लम के साथ तो आप भी गुजर रहे हो। द मून की energy, nine of pentacles, ace of swords, the fool. Okay, answer आ गया है मेरे पास। Bottom of the deck seven of pentacles. देखो गाइस, मैं आप सबसे यही कहूँगी कि अभी आपको इस पर्सन को थोड़ा सा टाइम देना चाहिए, थोड़ा सा टाइम दो, क्योंकि मुझे नज़र नहीं आ रहा है कि आप कॉल करोगे, मैसेज करोगे तो उनकी तरफ से इतनी जल्दी इतना अच्छा रिएक्शन आ जाएगा उनका, ठीक है, या इतना अच्छा आंसर आ जाएगा आपको, मुझे नज़र नहीं आ रहा है। अभी आपको मैं कहूँगी कि आपको वेट करना चाहिए, वेट एंड वॉच, है ना, वेट एंड वॉच करना चाहिए। उसके बाद जो है देखना चाहिए आपको। अभी मैं फ़िलहाल मैं नहीं कहूँगी कि आपको ऐसा कुछ करना चाहिए, क्योंकि जो चीज़ें यहाँ पे निकल के आई हैं उससे दिख रहा है कि अगर आप मैनिफेस्टेशन करते हो तो बहुत सारी चीज़ें चेंज हो सकती हैं, बहुत सारी चीज़ें। क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि आपको गॉड के भरोसे आपको छोड़ना पड़ेगा जो चीज़ें आपके साथ हो रही हैं उसको, ठीक है। और धीरे धीरे उसमें क्लैरिटी आ जाएगी, धीरे धीरे उसमें आपको पता चल जाएगा कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। क्योंकि यहाँ पे टाइम पीरियड जैसे चेंज होगा वैसे वैसे क्लैरिटी यहाँ पे आती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। तो ओवरऑल एनर्जी में मैं यही कहूँगी कि वन मंथ आप वेट करो, उसके बाद आप कोई एक्शन या डिसीज़न लेना खुद के लिए या उनके लिए, ठीक है। तो ये है आज की रीडिंग, छोटी सी रीडिंग थी। मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में। आई होप रीडिंग आपके साथ resonate की होगी। resonate की है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली रीडिंग में। Bye bye.